Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, दो तीन दिन पहले ही दिल्ली में नई गाइडलाइंस लागू हुई थी और अब एक बार फिर से गाइडलाइंस लागू हो गई हैं। जैसा कि मैंने पिछली गाइडलाइंस में आप लोगों को बताया था कि अगर यही स्थिति रहती है तो दिल्ली सरकार ने कहा था कि हम लोग YELLO ALERT जारी कर देंगे और नई गाइडलाइंस जो है वो लेकर आएंगे। तो जो जो गाइडलाइंस बताई गई थी उस टाइम पे वो लागू हुई हैं और कुछ और चेंजेस हैं। तो देखते हैं क्या अब ओपन रहेगा, किन चीज़ों पर पाबंदियां हैं, क्या बंद किया गया है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और इसी तरीके से हर एक अपडेट आप पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दिल्ली में निजी कार्यालय 50% पर अब संचालित होंगे। मॉल और दुकानें ओड इवन के आधार पर खुलेंगी और केवल 20 लोगों के साथ ही शादियों की अनुमति होगी, क्योंकि राजधानी में YELLO ALERT आज से जारी कर दिया गया है, नए प्रतिबंध लागू कर दिए गए हैं कोविड मामलों में वृद्धि को देखते हुए। हालांकि प्रतिबंधों की घोषणा दोपहर तीन बजे ही हुई थी, जो कि कार्य दिवस के आधे से अधिक समय तक थी। तो सरकार ने कहा कि ये तत्काल प्रभाव में होंगी, तो आज से ये लागू हो चुकी है। night curfew जो है वो रात के दस बजे से सुबह पांच बजे तक रहेगा। निजी कार्यालय उन निर्दिष्ट आवश्यक सेवाओं को छोड़कर पचास प्रतिशत कर्मचारियों के साथ कार्य करेंगे, जिनमें कि अस्पताल, मीडिया, बैंक, बीमा कंपनियां और दूसरे संचार सेवाएं शामिल हैं। अधिकतम बीस लोगों के साथ शादियों की अनुमति होगी और वे केवल घर या अदालत में ही कर सकते हैं। बीस व्यक्ति की सीमा बीस व्यक्ति की ही सीमा रहेगी अंतिम संस्कार पर। मॉल और दुकानें ओड इवन के आधार पर ही खुलेंगी। सुबह दस बजे से लेकर रात के आठ बजे तक ही खुल पाएंगी। ऑनलाइन डिलीवरी जो है वो जारी रह सकती है। रिहायशी कॉलोनी में जो स्टैंड अलोन की दुकानें हैं या बाजार हैं वो और नियम का पालन नहीं करेंगे। सिनेमा, मल्टीप्लेक्स या GYM फिर से बंद रहेंगे। SCHOOL, COLLEGE एक बार फिर से बंद कर दिए गए हैं। रात के दस बजे तक रेस्टोरेंट या बार बंद रहेंगे और आधी क्षमता में काम करेंगे। दिल्ली मेट्रो आधी क्षमता के साथ काम करेगी। सैलून या फिर नाई की दुकानें, पार्लर, इनको अभी के लिए अनुमति है। SPA और वेलनेस क्लिनिक जो है वो बंद रहेंगे। राजनीतिक, धार्मिक त्योहार से संबंधित समारोह की अनुमति नहीं होगी। धार्मिक स्थल खुले रह सकते हैं लेकिन आगंतुकों की अनुमति उनमें नहीं होगी। सार्वजनिक पार्क की बात करें तो खुले रहेंगे लेकिन पिकनिक या सभा की अनुमति नहीं होगी। और कोविड मामलों की बात करें तो तीन सौ इकतीस नए मामले सामने आ चुके हैं, जो कि छह महीनों में संक्रमण में दिल्ली के सबसे बड़े एक, एक दिवस का स्पाइक है। तो एक दिन में तीन सौ इकतीस मामले, तो दो हफ्तों में ओमिक्रॉन मामलों की हिस्सेदारी दो से तीन फीसदी से बढ़कर पच्चीस तीस फीसदी हो गई है। और पॉजिटिविटी रेट की बात करें तो वो भी दो दिनों में जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत से ऊपर था, जो कि जी आर पी के अनुसार YELLO ALERT के लिए ट्रिगर है। तो ये थी दिल्ली की गाइडलाइंस। इसी तरीके से हर एक स्टेट की गाइडलाइंस और हर छोटी बड़ी खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिएगा चैनल पर। Thank you so much, bye bye, take care.